दोस्तों नमस्कार, hindikunj में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं हिंदी साहित्य इतिहास के अंतर्गत खड़ी बोली गद्य का आरंभ किस प्रकार हुआ। यदि आप hindikunj चैनल में पहली बार आए तो यूट्यूब पर hindikunj चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा और साहित्य की उपयोगी जानकारी प्राप्त होती है। यहाँ आज हम लोग हिंदी साहित्य इतिहास के अंतर्गत खड़ी बोली गद्य का आरंभ किस प्रकार हुआ, हिंदी में खड़ी बोली गद्य का प्रथम रचना कौन है, इनमें महत्वपूर्ण रचनाएं कौन है, किन किन लोगों का योगदान रहा है गद्य के आरंभ में, यहाँ पे आज हम लोग संक्षिप्त में बात करेंगे। यह परीक्षा उपयोगी दृष्टि से बात की जा रही कि ताकि आपके यदि परीक्षा में इस तरह के प्रश्न आते हैं तो आप किस प्रकार उसके उत्तर लिख पाएँ। तो शुरुआत करते हैं। खड़ी बोली गद्य की सबसे प्राचीन रचना अकबर के राजदरबारी कवि गंग द्वारा लिखित चंद छंद बरनन की महिमा है, जिसमें ब्रजभाषा और खड़ी बोली के मिश्रित रूप के दर्शन होते हैं। खड़ी बोली का परिष्कृत रूप सर्वप्रथम राम प्रसाद निरंजनी द्वारा रचित भाषा भाषा योग वशिष्ठ में मिलता है। इस युग में पंडित दौलत राम ने पद्म पुराण का खड़ी बोली में अनुवाद किया, परंतु उस पर ब्रजभाषा का प्रभाव है। उन्नीसवीं सदी के आरंभ में खड़ी बोली गद्य के विकास में ईसाई धर्म प्रचारकों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने खड़ी बोली में बाइबल का अनुवाद कर भारत के अनेक स्थानों पर वितरित किया। इस प्रकार ईसाई धर्म का प्रचार के साथ साथ हिंदी का भी प्रचार होता रहा। आर्य समाज, ब्रह्म समाज और सनातन धर्म के उपदेशकों ने भी धर्म प्रचार के, के लिए उपनिषदों और वेदों के ज्ञान, रामायण, महाभारत आदि की कथाओं के प्रचार के लिए हिंदी गद्य में पुस्तकें लिखती रही और पत्रिकाएं निकालते रहे। स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने सत्यार्थ प्रकाश की सत्यार्थ प्रकाश की हिंदी में रचना की। इस प्रकार धार्मिक समुदायों के धर्म प्रचार के आंदोलनों का हिंदी गद्य के विकास में अपूर्व योगदान रहा। भारतेंदु युग से पूर्व खड़ी बोली के गद्य के विकास में पोर्ट विलियम कॉलेज के चार अध्यापकों ने अंग्रेजों के आदेश से हिंदी गद्य के विकास में उल्लेखनीय कार्य किया। सर्वप्रथम है इंसाल्लाह खां, जिन्होंने रानी केतकी की कहानी लिखी। इनकी भाषा में भले ही पद्य का प्रभाव है, लेकिन इसमें ठेठ खड़ी बोली के दर्शन होते हैं। दूसरे हैं पंडित मुंशी सदा सुखलाल, इन्होंने सुख सागर की रचना की। इनकी भाषा में पुराने कथावाचकों जैसा पंडिताऊपन है। लल्लू लाल ने प्रेम सागर, सिंहासन बत्तीसी, बैताल पच्चीसी आदि की रचना की। इनकी भाषा पर ब्रज भाषा का प्रभाव है। और फदल मिश्र जी ने नासिकेता उपाख्यान श्रेष्ठ गद्य रचना जो कि लिखी है इन्होंने, इनकी भाषा सबसे अधिक परिमार्जित है, पर परंतु उनमें कहीं कहीं पूर्वपन झलकता है। अब भारतेंदु जी से पूर्व जो राजाएं, दो राजा और हैं जिनके बहुत, जिनका हिंदी गद्य के विकास में प्रमुख योगदान रहा है। प्रथम है राजा सुप्रसाद सितारे हिंदू और दूसरे हैं राजा लक्ष्मण सिंह। तो राजा सुप्रसाद सितारे हिंद शिक्षा विभाग इंस्पेक्टर थे। उन्होंने हिंदी को विद्यालयों में स्थान दिलाया और पाठ्य पुस्तकों की रचना की।
इन, इनकी रचनाओं में अरबी, फारसी मिश्रित हिंदी का प्रयोग अधिक हुआ है और दूसरी ओर राजा लक्ष्मण सिंह जी ने संस्कृत मिश्रित, संस्कृत गर्भित शुद्ध हिंदी का प्रयोग किया। इन्होंने शकुंतला ग्रंथ नामक ग्रंथ लिखा और उसका एक हिंदी का आदर्श रूप प्रस्तुत किया। इस प्रकार दोनों विद्वानों ने हिंदी गद्य के अलग अलग रूप दिखाए और, और अलग अलग स्वरूपों का प्रतिपादन किया। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि इनकी भाषा जनसंपर्क से दूर की भाषा रही, जन भाषा से दूर की भाषा थी। ऐसी स्थिति में हिंदी साहित्य के आकाश में भारतेंदु जी का उदय हुआ और उन्होंने अपनी अलौकिक प्रतिभा से एक मध्यम मार्ग अपनाया और हिंदी भाषा में एकता स्थापित की। तो इस प्रकार में इस वीडियो में जान पाए कि हिंदी गद्य के आरंभ में, खड़ी बोली के गद्य के आरंभ में किन किन लोगों का योगदान रहा है। भारतेंदु जी से पूर्व फोर्ट विलियम कॉलेज के चार अध्यापक इंशाअल्लाह खां, मुंशी सदा सुखलाल, लल्लू लाल और सदल मिश्र, इन लोगों का योगदान रहा है। और राजा सुप्रसाद सितारे हिंद और राजा लक्ष्मण सिंह, इन लोगों का प्रमुख योगदान रहा है। और प्रथम रचना कौन सी रही है खड़ी बोली गद्य की? वह है अकबर के राजदरबारी कवि गंग द्वारा लिखित चंद छंद वर्णन की महिमा। और एक और है राम प्रसाद निरंजनी की भाषा योग वशिष्ठ। ये प्रमुख गद्य रचनाएं हैं जो कि खड़ी बोली के आरंभ में लिखी गई, भारत युग से पूर्व की रचनाएं सारी हैं। यदि आपको ये लेख लिखित रूप में चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जहां पर जाकर आप खड़ी बोली गद्य का आरंभ लेख लिखित रूप में प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपको अपने विषय अध्ययन से संबंधित हिंदी साहित्य इतिहास से संबंधित और अधिक नोट्स चाहिए तो आप hindikunj.com को विजिट करें, वहां पे आपके लिए उपयोगी अध्ययन सामग्री उपलब्ध कराई गई है। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। धन्यवाद।